सो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने माइनक्राफ्ट के सर्वर को प्राइवेट कैसे कर सकते हो।
Yeah. बदल बदल।
यानी कि गाइस कोई भी आपके सर्वर में ज्वाइन कर जा रहा है और आपके सर्वर को तोड़ फोड़ के बर्बाद कर दे रहा है, या फिर आप चाहते हो कि आपके सर्वर में सिर्फ आप या फिर आपके दोस्त ही साथ में खेले।
भाई मुंह की बात छीन ली।
और हाँ गाइस, अपने सर्वर को प्राइवेट कैसे करोगे aternos के सर्वर में या फिर किसी अदर होस्टिंग में, दोनों मैं आपको इस वाले वीडियो में बताने वाला हूँ।
वाह।
लेकिन ये मैं आपको बताऊं उससे पहले जल्दी से वीडियो को ढेर सारे लाइक कर दो। इस वाले वीडियो का लाइक हम 500 लाइक्स का रखते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना याद से, ताकि आपको इस तरीके के कमाल कमाल के वीडियो सबसे पहले मिलते रहे। तो गाइस ये आ चुका हूं मैं अपने hypixel वाले सर्वर के अंदर, जिसका PLAYLIST का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और वहां जाके एक एक वीडियो देखना और आप भी इस तरीके के कमाल का hypixel वाला सर्वर अपना बना लेना। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि अपना hypixel वाला जो सर्वर है, जो पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको बना के दिखाया था, इस वाले लॉबी को अपलोड करके दिखाया था, इसको प्राइवेट कैसे करते हैं, क्योंकि अभी तक ये पूरा नहीं हुआ है ना। तो चलो जल्दी से हम सबसे पहले देखते हैं कि aternos में कैसे करना है। तो ये लो गाइस, आ चुका हूं मैं aternos के सर्वर के अंदर। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले चले जाना है ऑप्शन के अंदर। यहाँ पे आप आओगे गाइस तो नीचे आओगे तो आपको दिखेगा whitelist का ऑप्शन, जो कि यहाँ पे मैंने ऑन कर रखा है। तो आपको भी सबसे पहले जो whitelist का ऑप्शन होता है ना, इसको अनेबल कर लेना। और साथ साथ गाइस यहाँ पे आप आओगे प्लेयर्स के अंदर, तो यहाँ पे आपको दिखेगा whitelist का एक टैब, इसको ओपन करोगे तो आपने किस किस प्लेयर को whitelist दिया है सभी का यहाँ पे नाम यहाँ पे शो करता है। किसी भी प्लेयर को आपको whitelist यहाँ पे देना है तो आप यहाँ पे दे सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैंने अपने आप को whitelist दिया था, तो सबसे पहले मैं इसको हटा देता हूं। और उसके बाद अगर मुझे अपने आप को whitelist देना है तो एक काम करते हैं, जल्दी से मैं अपना नाम यहाँ पे लिख लूंगा और यहाँ पे ऐड पे अगर क्लिक करते हैं तो मेरा जो प्लेयर है यहाँ पे whitelist बन जाएगा। और किसी को भी रिमूव करना है तो बस ये डिलीट वाला जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करो और वो रिमूव हो जाएगा। हाँ, लेकिन गाइस कोई भी प्लेयर आपके सर्वर का अगर ओपी है यानी कि ऑपरेटर है तो वो ऑटोमेटिक whitelist रहता है, तो वो आपके सर्वर को कैसे भी ज्वाइन कर सकता है, चाहे वो whitelist हो या फिर ना भी हो। और साथ साथ आपके सर्वर में कितने प्लेयर्स यहाँ पे खेलने चाहिए वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हो। ऑप्शन पे आपको फिर से एक बार चले आना है और यहाँ पे आने के बाद जो स्लॉट्स आप देख रहे हो ना 20 प्लेयर्स का है। मान लो अभी आप अपने सर्वर को बना रहे हो, जैसे मैं अपना hypixel का भी सर्वर बना रहा हूँ और यहाँ पे मैं चाहता हूँ सिर्फ मैं ही रहूं उस सर्वर में, तो यहाँ पे मैं सिर्फ आपको इसको हटा के और सिर्फ एक लिख दूंगा, यानी कि वन प्लेयर ही सिर्फ ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप अपने दोस्तों के लिए प्राइवेट सर्वर बना रहे हो, 4-5 लोग हो, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे 4 या 5 जितना भी आप लोग इसको ऐड करना चाहते हो अपने प्राइवेट सर्वर में उतना आपको नाम लिख देना है। और फिर आपको अपने सर्वर में आना है और अपने सर्वर को रीस्टार्ट कर लेना, या फिर स्टार्ट नहीं तो स्टार्ट कर लेना। ये तो हो गया गाइस कि आप aternos में कैसे प्राइवेट सर्वर को अपना बना सकते हो। लेकिन अगर आप अदर होस्टिंग को यूज कर रहे हो तो उसमें कैसे करोगे। और गाइस मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ Wyvern Host को, इसी में मैं अपना hypixel वाला जो सर्वर है उसको बना रहा हूँ। और गाइस अगर आपको भी चाहिए फ्री का सर्वर Wyvern Host से तो आप मेरी ये वाली वीडियो देखना और साथ साथ इनका डिस्कॉर्ड का सर्वर भी ज्वाइन कर लेना। दोनों का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइस किसी भी अदर होस्टिंग पे आप जाते हो तो वहां पे आपको इस तरीके का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, जैसे आपका aternos में देखने को मिलता था, वहां से आप whitelist ऑन कर सकते हो। तो आपको क्या करना पड़ता है गाइस कि आपको कंसोल में आना है और उसके बाद यहाँ पे जो टाइप कमांड का जो ऑप्शन दिखता है यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे अपना टाइप आपको एक कमांड करना है, जो कि आपको लिखना है व्हाइट, उसके बाद लिस्ट लिखना, फिर स्पेस देके ON on लिख देना। आपको यहाँ पे कोई स्लैश नहीं देना क्योंकि कंसोल पे हम लोग कोई स्लैश नहीं देते हैं, लेकिन यही सब कमांड आप अपने माइनक्राफ्ट गेम के अंदर भी दे सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको बस आगे में स्लैश लगा देना। यहाँ पे कोई स्लैश नहीं दे रहा। ये करने के बाद आपको यहाँ पे एंटर करना है तो आपके सर्वर का व्हाइट लिस्ट जो है वो ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे देख पा रहे हो ये वाला मेरा hypixel वाला सर्वर है, इसको अगर मैं क्लिक करके ज्वाइन करने की कोशिश करूंगा तो अभी देखो ये आराम से हमारा ज्वाइन हो जा रहा है, क्योंकि गाइस मैं अपने सर्वर का अभी ओपी हूं इसलिए व्हाइट लिस्ट ऑन होने पे भी मैं ज्वाइन हो पा रहा हूं। तो अभी क्या करता हूं, डीओपी खुद को करता हूं सबसे पहले। तो वहां पे डीओपी लिखने के बाद आपको vishonous में अपना नाम यहाँ पे लिख के एंटर करूंगा। तो अब मैं कोई भी ऑपरेटर नहीं हूं। तो अब गाइस अगर मैं इसको डिस्कनेक्ट करता हूं और वापस इसको ज्वाइन करने की कोशिश करता हूं तो यहाँ पे देखो you are not white listed on this server आ जाएगा और मैं यहाँ पे ज्वाइन नहीं कर पाऊंगा। और अब गाइस आप किसी भी बंदे या फिर प्लेयर को आप अपना व्हाइट लिस्ट में ऐड कर सकते हो। वो आपको कैसे करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है व्हाइट लिस्ट, स्पेस देना, उसके बाद ऐड आपको लिखना है और उसके बाद स्पेस देने के बाद उसका नाम आपको लिखना है। जैसे मैं खुद को अभी अपना व्हाइट लिस्ट देना चाहता हूं तो यहाँ पे मैंने vishonous लिख दिया और यहाँ पे ऐड करूंगा तो ये देखो added vishonous to the white list. और अब गाइस मैं इस वाले सर्वर को ज्वाइन करने की कोशिश करूंगा तो ये देखो ज्वाइन हो जा रहा है, जबकि मैं अभी सर्वर का ऑपरेटर नहीं हूं। ये देखो गेम मोड चेंज भी नहीं कर पा रहा मैं। और अगर आपको किसी भी प्लेयर को व्हाइट लिस्ट से हटाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, व्हाइट लिस्ट ऐसा लिख देना है, फिर स्पेस देने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है रिमूव, उसके बाद स्पेस देना और उस वाले प्लेयर का आपको नाम लिख देना है। तो ये लिख दिया मैंने और यहाँ पे मैं व्हाइट लिस्ट से अब रिमूव हो चुका हूं। और अब गाइस इसको मैं डिस्कनेक्ट करता हूं, रिफ्रेश करता हूं और फिर से यहाँ पे सर्वर में ज्वाइन करने की कोशिश करूंगा तो ये देखो you are not white listed और यहाँ पे मैं सर्वर में ज्वाइन नहीं कर पा रहा हूं। और अगर मान लो आपका सर्वर में कितने प्लेयर के पास व्हाइट लिस्ट है वो आपको चेक करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है व्हाइट लिस्ट, फिर स्पेस देना है और उसके बाद फिर से आपको लिस्ट लिख देना है, यानी कि व्हाइट लिस्ट फिर स्पेस फिर लिस्ट लिख देना है। उसके बाद आप इंटर करोगे तो आपके सर्वर में जितने भी प्लेयर के पास व्हाइट लिस्ट होगा उसका नाम यहाँ पे दिखा देगा। जैसे कि मैंने अभी अपने आपको व्हाइट लिस्ट दिया था तो यहाँ पे देखो 1 व्हाइट लिस्टेड प्लेयर है और उस प्लेयर का नाम भी यहाँ पे दिखा दिया। और साथ साथ अगर आपको अपने सर्वर को आप प्राइवेट नहीं रखना है, जैसे कि मैंने अपना hypixel पूरा सर्वर बना लिया और उसको पब्लिक करना चाहता हूं तो आपको ये व्हाइट लिस्ट को ऑफ करना पड़ेगा। वो कैसे आप कर सकते हो तो वो भी देख लो। आपको यहाँ पे लिखना है व्हाइट लिस्ट, उसके बाद स्पेस देना है, उसके बाद OFF of लिख देना है। फिर आप यहाँ पे इंटर करोगे तो आपके सर्वर का जो व्हाइट लिस्ट है वो ऑफ हो जाएगा। अब आपका सर्वर पब्लिक हो चुका है और कोई भी आप जिसको भी आईपी अपना दोगे वो ज्वाइन कर सकता है। और साथ साथ गाइस आपको एक और भी चीज करना है, आपको यहाँ पे चले आना है फाइल्स के अंदर और थोड़ा सा आपको नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा सर्वर प्रॉपर्टीज, इसको आपको ओपन कर देना है। उसके बाद गाइस आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा मैक्सिमम प्लेयर्स, जैसे मैंने aternos वाले में किया था ना उसी तरीके से आप यहाँ पे भी कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे डिफॉल्ट में 20 प्लेयर्स हैं तो मान लो आप अपने दोस्तों के साथ एक प्राइवेट सर्वर बना रहे हो, उसमें आप 4 प्लेयर खेलना चाहते हो तो मैक्सिमम प्लेयर्स को आप 20 इसको हटा दो और यहाँ पे 4 कर दो। या फिर मान लो आप hypixel का सर्वर बना रहे हो और वहां पे सिर्फ आप ही ज्वाइन होना चाहते हो ताकि वो प्राइवेट है कोई आके तोड़ ना दे, तो उसके लिए आप यहाँ पे 1 भी दे सकते हो। और यहाँ पे बस आपको सेव कर देना है और आपको अपने कंसोल में आना है और अपने सर्वर को रीस्टार्ट कर देना। तो ये था गाइस छोटा सा एक वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप अपने सर्वर को प्राइवेट कैसे कर सकते हो। और अभी हम अपना हाइपिक्सल वाला सर्वर बना रहे हैं तो उसके लिए हमें प्राइवेट करना ही पड़ेगा ताकि कोई ज्वाइन करके तोड़ ना दे सभी चीजों को। और हाँ गाइस, अब से हमारी जो हाइपिक्सल वाली सीरीज की वीडियो वो रेगुलर आएगी, तो जल्दी से वीडियो को ढेर सारे लाइक करो गाइस। इस वाले वीडियो का लाइक मैं 500 लाइक्स का रखा है, तो लाइक करो दबा के और साथ साथ सब्सक्राइब के बटन को भी दबा दो, बिल्कुल फ्री है यार। और हाँ, बेल आइकन को दबा के ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो चलो गाइस, मैं मिलूंगा अपने अगले हाइपिक्सल वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Nice.